इसको if you are able to see, तो ये देखो ये हॉर्स शू की तरह लग रहा है, है ना, इस वजह इधर से नहीं लग रहा, पीछे से लग रहा है, ठीक है। और एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट भी मैं आपको बताऊं जिसमें प्रश्न आपके लिए बन सकता है इसमें horseshoe crab के बारे में। What basically is horseshoe crab? इसको नाम तो क्रैब है, लेकिन क्या सच में क्रैब है क्या, तो ये थोड़ा सा देखना पड़ेगा। दूसरा पॉइंट हमें ये भी देखना है कि जैसे क्योंकि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का एग्जाम साथ में होता है तो ऐसी चीज़ों पे थोड़ा सा डिटेलिंग हमको लेकर चलना चाहिए, प्रश्न बिल्कुल इसमें ऐसे फ्रेम हो सकता है। तो horseshoe crab क्या है, ओल्डेस्ट लिविंग क्रिएचर है अर्थ के अंदर, ठीक है। और देखो ओल्ड, ओल्डेस्ट लिविंग क्रिएचर क्यों कहा जाता है, मतलब इतना पुराना क्रिएचर है ये, आ, लगभग शायद 500 मिलियन ऐसा कुछ साल का है, और इसमें ज़्यादा बदलाव नहीं हुआ। अगर आप देखो इंसान की बात करो, हम भी जब से आए हैं तो बहुत बदलाव हुआ है, हमारा भी एवोल्यूशन हुआ है, बट इसमें इतना बदलाव नहीं हुआ है। ये वैसा का वैसा जैसे पहले था, पहले जैसा था वैसा ही आज के समय में। तो मतलब इसकी इम्यूनिटी एस्पेक्ट कितनी स्ट्रांग होगी, इसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर मॉर्फोलॉजी जो है वो कितनी स्ट्रांग होगी, जिस वजह से ये इतने समय तक विदाउट एनी चेंज survive करके रहा, ठीक है। आप खुद इमेजिन करो, विदाउट एनी चेंज जो है ये survive करके आपका रहा। तो यहाँ पे देखो कि जो ये साइंटिस्ट है उन्होंने कहा है उड़ीसा की सरकार को, तो यार देखो ये इतना पुराना लिविंग ऑर्गेनिज्म है और इसके नंबर बहुत कम हो रहे हैं। पहले एक बार जाते थे तो दो दो सौ दिखते थे, अब दिखते ही नहीं है या मरे मिलते हैं। और क्यों? क्योंकि इसका देखो क्या एक स्पेशल एक ये है, जैसे इसका इस्तेमाल मेडिसिन में होता है, ठीक है, मेडिसिन में होता है, तो मेडिसिन में कुछ मॉलिक्यूल्स रिएजेंट्स बनाए जाते हैं। तो ये देखो horseshoe crabs है, तो इनके कुछ चीज़ें हैं उनको लेके और फिर ये बनाया जाता है। कुछ बीमारियां हैं, जैसे एक बीमारी का नाम है इसमें, उस बीमारी को बीमारी से बचने के लिए उसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा बीमारी का एक नाम भी कहीं देखना, कहीं लिखा होगा, ठीक है। तो उसके लिए इसका इस्तेमाल आपका किया जाता है। तो अब खुद आप इमेजिन करो कि क्योंकि इसका मेडिसिनल इंपॉर्टेंस है, मेडिसिनल इंपॉर्टेंस है। अब जनरली आप जाओगे इस क्रैब को पकड़ोगे तब तो अलाउ नहीं होगा, बट अब होता क्या है कि जनरली जो ये क्रैब हैं जिन्हें हम कहते हैं, अब इनमें क्या करेंगे, मान लो फिशिंग कर रहे हो, फिशिंग करके साथ में ये भी पकड़ लिया, पकड़ने के बाद कहोगे देखो यार जो फिशिंग है ना वो फिशिंग है तो नेट में फंस गया तो पकड़ लिया। अब फिर पकड़ के मेन एम तो देखो क्या है, मेन एम यही रहता है कि फिर पकड़ के, क्योंकि इसका मेडिसिनल बहुत इंपॉर्टेंस होता है, उसको बेच दिया। अब बेच दिया तो फिर आप ये मानो कि ऐसे ही फिर लोगों को अगर एक क्रैब के ही हज़ार रुपये मिल जाए, पंद्रह सौ मिल जाए, तो वो तो सोचेंगे यार ये तो बहुत बढ़िया चीज़ है। वो ये नहीं सोचेंगे यार ये ख़त्म हो जाएगा, वो ये सोचेंगे कि यार ठीक है कुछ समय तक हमको इसमें बढ़िया कमाई हो रही है। तो, तो जो नंबर है कंटिन्यूस बेसिस में horseshoe crab के वो रिड्यूस हो रहे हैं। एक तो फिशिंग का जो तरीका है वो एक बड़ा फैक्टर आपका बन जाता है। तो यहाँ पे कोस्टल बायोडाइवर्सिटी पर जैसे कई बार प्रश्न पूछा हुआ है इन्होंने, तो उसमें आप ये एग्जाम्पल दे सकते हो horseshoe crab के बारे में, आप ये बातें मेंशन जो है वो कर सकते हो कि देखो क्या स्थिति बन जाती है। दूसरा ये भी कहा गया कि देखो उड़ीसा सरकार को भी बोला गया कि आप भी मतलब जो ये अनसस्टेनेबल फिशिंग है इसको रोकने का प्रयास करो, कई प्रकार के जो कदम उठाए जा रहे हैं उसको आप प्रयास करो कि उसको रोका जा सके। एंड उसको रोका जा सके। जैसे कुछ ऐसे, जैसे उड़ीसा के बालासोर, दीघा और सुंदरबन वेस्ट बंगाल यहाँ पे आपके रहते हैं। और जब ये ब्रीडिंग पर्पस के लिए इस जगह आते भी हैं, जैसे ऑलिव रिडले है, ऑलिव रिडले बताओ किस जगह पे आता है? गाहिर मठा बीच है और देवी और एक धमरा ऐसा कुछ रिवर करके है, उसमें आते हैं। अब आप ये इमेजिन करो कि जो ये आपके ये ऑलिव रिडले आते हैं तो उनको भी दिक्कतें पचास तरीके की फेस करनी पड़ रही है। नेस्टिंग, मास नेस्टिंग, जैसे अर्बिडास भी शब्द हम इस्तेमाल करते हैं, वो मास नेस्टिंग के लिए आते हैं। अभी आते हैं, अभी वो आते हैं बट वो जाते हैं कि नहीं पता नहीं है, तो कम ही जा पाते हैं। या उसने एग ले किया तो उसमें भी हम फिर इंफ्रा देख रहे हैं, अरे ये देखो आज के जो मान लो टिकटॉकर टिक टिकटॉकर टाइप जो है, छोटे छोटे वीडियो वाले पहुंच गए उधर है, बोले देखो ये जो है अंडे दे रहा है, hello hi hello guys welcome to my YouTube channel, let's see the olive ridley is giving egg, देखो एग है, hello guys let's have omelette with this egg, I am feeling crazy, इस टाइप का कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो पॉइंट ये है कि इवन जो ये क्रैब है ना, जिसे हम horseshoe crab, ये भी एग देते हैं। अभी एग देंगे तो उधर हम लोग तो हर जगह पहुंच गए, इंसान तो हर जगह पहुंच गया, उधर उसको भी वो आ, अंडे बचते नहीं हैं, तो अब कहाँ से अभी अंडे से ही तो बाहर निकलेंगे, तो वो भी एक बड़ी दिक्कत बन जाती है। तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं जो कोस्टल बायोडाइवर्सिटी है उसको आप कह सकते हो कि अफेक्ट करता है। अब ये देखो इसका, इसमें कुछ मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि कुछ रिएजेंट्स बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, कई बीमारियों से बचने के लिए भी इसका इस्तेमाल आपका किया जाता है। अब ये 450 मिलियन साल पुराना है और इसका इम्यूनिटी इतनी बढ़िया रही है कि इस समय तक इसने इतने समय तक सर्वाइव आपका किया है। अब इसमें देखो ये क्या है, they are not actually crabs, actually crabs नहीं है, ये जिससे बिलोंग करते हैं स्पाइडर की फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और ये मेनली ब्रैकिश वाटर, ब्रैकिश वाटर जो ये समुद्र है, समुद्र का पानी पीछे की तरफ आता है ना, तो कहीं इकट्ठा हो जाता है, तो वहां पे थोड़ी थोड़ी जगह में ये आपके रह, आपके रहते हैं। ये ऑर्डर और ये सब नहीं याद रखना है, मतलब ये क्या होता है, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनको कैटेगराइजेशन किया जाता है कि ये इस फैमिली से बिलोंग करते हैं, इस ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, ये सब आप।